हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? होप कि आप सब लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मेरा नाम है अमन और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि एनटीए ने अपने ऑफिशियल कैलेंडर को लॉन्च कर दिया है। अगर आप लोग 2023 में सीयूटी एग्जाम देने जा रहे हो, ठीक है, अगर आप क्लास 12th board exam में हो या फिर अगर आप क्लास 12th पास कर चुके हो, आपको सीयूटी 2023 में देना है, ठीक है, डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ में यूजी और पीजी कोर्सेज में एडमिशन पाने के लिए। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि सीयूटी ने अपना एनटीए ने अपना कैलेंडर लॉन्च कर दिया है जिसमें बता दिया गया है कि एग्ज़ाम कब होंगे, ठीक है ना। अब उसी डेट के बीच में आपके एग्ज़ाम होंगे दोस्तों, ठीक है। तो ये है आपका एनटीए की वेबसाइट, ठीक है, nta.ac.in। यहाँ पे देखो, इसको हम लोग ओपन कर देते हैं। यहाँ पे पहला है, ठीक है। तो यहाँ पे दोस्तों आप लोग देख सकते हो कि भैया एग्ज़ाम की जो डेट्स हैं वो अनाउंस हो चुकी हैं, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग सीयूटी को देख लेते हैं। सीयूटी 2023 यहाँ पे देख रहे हो भैया, जो डेट ऑफ एग्जामिनेशन है वो 21 से 31 मई 2023 के बीच में आपका एग्जाम होगा, ठीक है ना। अगर एग्जाम नहीं हो पाता है, कोई दिक्कत आती है, तो 1 से 7 जून के बीच में आपका एग्जाम हो जाएगा। अगर दिक्कत आती है, जिसको हम लोग रिजर्व डेट बोलते हैं, ठीक है ना, ओके। मतलब कि अगर 21 और 31 के बीच में एग्जाम नहीं हो पाता है तो भैया जून में एग्जाम कंफर्म हो जाएगा। और आपका नीट यूजी का, ICAI, AI, JEE main और जेईई मेन 2023 सेशन 1 2, ये सब आपके एग्जाम आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। तो भैया आपके एग्जाम जो है भैया स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो ये था आपका ऑफिशियल कैलेंडर। तो अगर आप लोग अपने सीयूटी की तैयारी करना चाहते हो तो Commerce Nation के कोर्सेज को ज्वाइन कर सकते हो। किन किन कोर्सेज के लिए? बीकॉम के लिए, एमकॉम के लिए, बीसीए के लिए, बीबीए के लिए और एमबीए के लिए, ठीक है। बीकॉम, एमकॉम, बीबीए, एमबीए और बीसीए के लिए Commerce Nation आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करता है, ठीक है, जिसमें आपको वीडियोस मिलते हैं दोस्तों, प्रॉपर वीडियोस आपको मिलते हैं, ठीक है। टेस्ट सीरीज प्रोवाइड की जाती है, आपको PDF notes मिलते हैं, आप चाहो तो प्रिंटेड नोट्स आपके घर पे भी हम लोग सेंड करवा देंगे, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट्स आपको मिलते हैं। ऑलरेडी पिछले 4 सालों से लगातार हम लोग मैक्सिमम सिलेक्शन करवाए हैं डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, चाहे वो BHU हो, चाहे वो DU हो, चाहे वो AU हो, चाहे वो लखनऊ हो, चाहे वो BBAU हो, या फिर कोई भी इंडिया की सेंट्रल या फिर स्टेट यूनिवर्सिटीज़ हो, ठीक है। तो अगर आपको BCom करना है, MCom करना है, ठीक है ना, BBA करना है, BCA करना है या फिर MBA करना है, ठीक है, तो आप लोग हम लोग के कोर्सेज़ को ज्वाइन कर सकते हो। कोर्सेज़ को ज्वाइन करने के लिए Commerce Nation के ऐप को आपको डाउनलोड करना होगा, ठीक है। एंड हम लोग आपसे खुद ही कॉन्टैक्ट करेंगे या फिर हम लोग आपके दिए गए नंबर पे आप लोग हमसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much and channel को सब्सक्राइब करना मत भूलना। जितनी भी एग्जाम की अपडेट है आपको हम लोग प्रोवाइड करते रहेंगे टाइम टू टाइम, ठीक है। मिलते हैं अपने नेक्स्ट पार्ट में। Thank you so much.